जब दिल से धुआं उठा बरसात का मौसम था, सौ दर्द दिए उसने जो दर्द का मरहम था। हमने ही सितम ढाए, हमने ही कहर तोड़े, दुश्मन थे हम ही अपने, औरों में कहाँ दम था। क्या बात है यार, क्या लाइनें हैं। और ये जिस फिल्म का है ना, उस फिल्म का आज टीजर रिलीज किया गया है, उसका नाम ही है Auron Mein Kahan Dum Tha, स्टारर अजय देवगन और तब्बू। बात करें इन दोनों की फिल्मों के बारे में तो आप सबको पता है कि जब भी ये स्क्रीन पे आते हैं तो भाई धमाल ही होता है, दर्शक खूब देखते हैं इन दोनों की जोड़ी को। इन्होंने इससे पहले भोला में भी काम किया था, गोलमाल, दृश्यम, दृश्यम टू में आप लोगों ने देखा कितना शानदार था। हाँ, ये बात अलग है कि दोनों एक दूसरे के खिलाफ में थे, लेकिन इस फिल्म का जो टीजर रिलीज हुआ है, इस फिल्म को जब आप लोग देखोगे तो आप लोग का वही पुरानी फीलिंग आने वाली है कि दोनों ने रोमांस वाली फिल्में जो करी थी, पुरानी फिल्मों के मैं बारे में बात कर रहा हूँ, उसी टाइप का आपको इसमें फ्लेवर मिलने वाला है। कहा यह भी जा रहा है कि इस फिल्म की जो कहानी है, कंटेंट है, वो चाणक्य के राजनीति, शिक्षा और उनके विचारों पर आधारित होने वाली है और इसको बखूबी निभाएंगे अजय देवगन। सबको पता है कि कितने बेहतरीन एक्टर हैं, इनकी एक्टिंग का तो कोई मतलब यार कोई बात ही नहीं कर सकता इनके एक्टिंग के बारे में। इन्होंने इस फिल्म से पहले शैतान में एक्टिंग करी थी, ज़बरदस्त लेवल का एक्टिंग था। ये अलग बात था कि उस फिल्म में उनकी एक्टिंग को टक्कर दिया था आर माधवन के द्वारा, उनको खूब टक्कर दिया गया था। क्या भाई ज़बरदस्त उन्होंने उसमें एक्टिंग किया था। लेकिन उनकी फिर नेक्स्ट फिल्म आई ये। अब इस टीजर को देखने के बाद लगभग 36 सेकंड का इस टीजर को बनाया गया है और इस 36 सेकंड में जो मैंने इस वीडियो के शुरू में जो लाइनें बोली है वही लाइन बोली जा रही है और साथ में होली भी खेली जा रही है और तब्बू को अजय देवगन रंग लगा रहे हैं। हाँ यार, वही रंग, लाल रंग। और जानते हो इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं उनका नाम क्या है? नीरज पांडे। ये वही डायरेक्टर हैं जो बेहतरीन फिल्म बनाने के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने फिल्म बनाई है स्पेशल 26, बेबी, अयारी, नाम सवाना, जो दर्शक ने खूब पसंद किया है और उनकी अगली फिल्म है ये। तो भाई फिल्म के बारे में सोचो ही मत कि इसकी कहानी वीक होगी या अच्छी होगी। फिल्म अच्छी बनेगी और ज़रूर बनेगी, क्योंकि इसमें जो जुड़े हुए हैं ना, अजय देवगन है, तब्बू है, डायरेक्टर नीरज पांडे है, इसमें और एक और अभिनेता है जिम्मी शेरगिल, यहाँ तक इसमें एक्ट्रेस भी है एक और साई मंजेकर। तो भैया कलाकारों की इसमें पूरी लिस्ट है और सभी अच्छे एक्टिंग करना जानते हैं। तो फिल्म के बारे में तो भाई कोई डाउट ही नहीं है। वैसे इस फिल्म को 5 जुलाई को रिलीज किया जाएगा। उससे पहले ऑफकोर्स यार इसका ट्रेलर भी तो आएगा ही। अभी तो सिर्फ और सिर्फ टीजर आया है, वो भी 36 सेकंड का। हो ना हो एक और टीजर आएगा भाई। अब तो क्या आ जाए इसके बारे में कोई नहीं बता सकता है, क्योंकि आजकल फिल्म प्रमोशन के इतने चोचले चल पड़े हैं ना कि टाइटल अनाउंसमेंट का अलग से आता है, फिर एक ग्लिम्स आता है, टीजर आता है, फिर बड़ा वाला टीजर, ट्रेलर। ओ भाई, तो भाई हो सकता है कि एक टीजर आएगा जिस जो एक डेढ़ मिनट का होगा, उसके बाद ट्रेलर आएगा और ट्रेलर देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि एग्जैक्ट इस फिल्म की कहानी क्या होने वाली है। वैसे ये जान करके रखो कि इस फिल्म की जो भी कहानी होगी वो बेहद शानदार और मजबूत होगी, क्योंकि अजय देवगन जो है, क्योंकि वो एक्टर के रूप में ही काम अब नहीं कर रहे हैं, वो जिस भी फिल्म में काम करते हैं वो एक डायरेक्टर के नज़रिए से भी उस फिल्म को देखते हैं और वो अपना काम हंड्रेड परसेंट देते हैं। और तब्बू भी हैं ही, उनके अनुभव का भी कमाल आपको देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात है कि दोनों फिर से बड़े पर्दे पर रोमांस करते हुए दिखेंगे, तो भाई एक अलग सा फ्लेवर आप लोगों को मिलने वाला है। और ये जो टैग लाइन है ना, जो मैंने शुरू में बताई कि Auron Mein Kahan Dum Tha, ये उनकी एक फिल्म आई थी जो सभी लोग जानते हैं यार, इपिक फिल्म थी दिलवाले। मुझे तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, जहाँ किश्ती थी डूबी मेरी वहाँ पानी ही कम था। तो उसी से मिलता जुलता इसमें भी टैग लाइन है, आ, लाइनें बोली गई है। तो भाई फिल्म तो इपिक होने वाली है, तो उम्मीद करो और इंतजार करो पाँच जुलाई का सिनेमा घर में जाने के लिए। लेकिन उससे पहले कोई अपडेट आता है तो मैं आप लोगों के सामने वो अपडेट लेकर के जरूर आऊंगा। तो बस आज के वीडियो में यही था। उम्मीद करते हैं ये वीडियो देख करके आप लोगों को काफ़ी मजा होगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे अभी अभी आए हैं तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और बेल आइकन होगा उसको जरूर प्रेस कर दो, ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास आएगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, जय हिंद।